Hello everyone, this is Prashant Singh and welcome to AEC plus. मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे और आपकी पढ़ाई बेहतर तरीके से चल रही होगी। देखिए, जब हम प्रिपरेशन के टाइम पर होते हैं तो उस मार्ग से भटकाने के लिए हमारे पास कई विकल्प जो है वो हमारे सामने नजर आते हैं, लेकिन वहां पर सिर्फ एक ही चीज जरूरी है और वह है आपका दृढ़ निश्चय। दृढ़ निश्चय आपका एम के प्रति, आपके लक्ष्य के प्रति। अगर आपने सोच लिया है कि इस लक्ष्य की प्राप्ति करनी है और उसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं, तो फिर आपको भटकाने के लिए कितने भी विकल्प आपके सामने क्यों ना आ जाएं, आप उस विकल्प से परे होकर, उस विकल्प से दूर होकर और अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेंगे। इसी चीज को समझाने के लिए मेरे पास आज जो लाइन है वो ये कि विकल्प मिलेंगे बहुत, मार्ग भटकाने के लिए संकल्प एक ही काफी है मंजिल तक जाने के लिए। बस एक बार ठान लीजिए और ठान कर बस प्रयास करते रहिए, कब तक, जब तक आपको आपका लक्ष्य, आपका एग्जाम जो है वो क्रैक नहीं हो जाता। बात समझ में आ रही है? चलिए, इसी एटीट्यूड, इसी विचारधारा के साथ में आप अपनी पढ़ाई जो है वो जारी रखिए। और आइए देखिए, लास्ट क्लास में मैंने आपसे जो क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा था वो आखिर था क्या। When is World Rivers Day celebrated? विश्व नदी दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा, विश्व नदी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो सितंबर में मनाया जाता है। और सितंबर में कब? तो सितंबर में मनाया जाता है फोर्थ संडे। बात समझ में आ रही है? तो विश्व नदी दिवस जो है वो फोर्थ संडे ऑफ सितंबर में सेलिब्रेट किया जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर जो है वो बी हो जाएगा। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करते हैं, स्पोर्ट्स से रिलेटेड है। आप लोगों ने ये चर्चा अभी सुनी ही होगी हाल ही में, ठीक है। आइए देखिए ये क्या है। तो बोल रहा है कि which team becomes number one rank team in all formats of cricket recently. हाल ही में कौन सी टीम क्रिकेट के सभी प्रारूपों में, सभी प्रारूप मतलब की बात कर रहे हैं टेस्ट की, ओडीआई की, ठीक है, और टी ट्वेंटी की। तो ये क्रिकेट के सभी प्रारूप है। तो यहां पर बोल रहा है कि इन सभी प्रारूपों में अभी नंबर वन रैंक पाने वाली टीम जो है वो कौन बन गई। तो याद क्या रखना है कि हाल ही में जो ये कारनामा करके दिखाया है वो कौन सी है टीम, वो है भारत, वो है इंडिया। बात समझ में आ रही है? बोले कि सर इसमें कोई बड़ी क्या मतलब टीमें तो ऊपर नीचे आती रहती हैं। इसमें खास बात यह है या इसमें थोड़ा सा जानने लायक चीज ये है कि टेस्ट क्रिकेट में भी नंबर वन पायदान पर एक टीम आई है, वो इंडिया है। वनडे पर भी एक टीम आई है, वो कौन सी है, वो भी इंडिया है। और टी ट्वेंटी पर भी एक टीम आई है और वो कौन सी है, वो भी इंडिया ही है। बात समझ में आ रही है? तो तीनों फॉर्मेट में नंबर वन रैंक हासिल करने का कीर्तिमान अभी तक सिर्फ एक ही टीम ने रचा था और वो कौन सी टीम थी, वो थी साउथ अफ्रीका।
बात समझ में आ रही है? तो ऐसा कारनामा जो है वो अभी तक सिर्फ एक ही टीम ने किया है, साउथ अफ्रीका, और उसके बाद दूसरी जो टीम आ गई है वो कौन सी है? वो है इंडिया। तो अभी रिसेंटली का पूछ रहा है, इसलिए आप क्या बोलेंगे? आप बोलेंगे कि सर इंडिया जो है हाल ही में वो नंबर वन टीम बन गई है। साउथ अफ्रीका ये कीर्तिमान पहले कर चुकी है, लेकिन अभी जो है वो इंडिया का नाम आता है। इन दोनों टीमों के अलावा, इन दोनों देशों के अलावा कोई भी क्रिकेट टीम ऐसी नहीं है जो टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी में पहली रैंक जो है वो उसने हासिल की हो। बात समझ में आ रही है? अभी ओडीआई की अगर हम बात करते हैं, वनडे रैंकिंग की अगर हम बात करते हैं, तो वहां पर आप याद रखिएगा कि सबसे ऊपर जो है वो इंडिया टीम है। कितने पॉइंट हैं उसके, तो रेटिंग है वन, मतलब आप ये देखेंगे तो 5025 पॉइंट है, ठीक है, पॉइंट बस देखिए, हालांकि ये भी जरूरी नहीं है। इंडिया के बाद में पाकिस्तान है। अभी पाकिस्तान कुछ टाइम पहले पहले पर आ गई थी, लेकिन इंडिया ने जैसे ही अपना एक मैच अभी हाल ही में जीता है उसके बाद इंडिया पहले पोजीशन पर आ गई। देन ऑस्ट्रेलिया, साउथ अफ्रीका और इंग्लैंड, ये वनडे की रैंकिंग है। बात समझ में आ रही है? क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं, who was declare the ICC player of the month for August 2023 by the International Cricket Council. आपको मैं इससे रिलेटेड लगातार क्वेश्चन जो है वो कराता रहता हूँ, और आईसीसी जो है वो टाइम टू टाइम अपने प्लेयर ऑफ द मंथ जो है उसको डिक्लेयर करती रहती है। यहाँ पर प्लेयर ऑफ द मंथ पूछ रहा है, लेकिन कौन से मंथ को, ये अगस्त मंथ की बात कर रहा है। तो अब पूछ रहा है कि भाई आईसीसी के द्वारा अगस्त 2023 के लिए ICC player of the month जो है वो किसे घोषित किया गया है? तो याद क्या रखना है, याद रखना है सर बाबर आजम और आर्लेने केली जो है आयरलैंड से हैं, उनको क्या किया गया है, ICC player of the month का खिताब दिया गया। बात समझ में आ रही है? आईसीसी की अगर हम बात करते हैं तो आईसीसी का हेडक्वार्टर जो है वो कहाँ पर है, वो दुबई में है। 15 जून 1909 को इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ, फाउंडेड आईसीसी फाउंडेड 15 जून 1909। आईसीसी के सीईओ की अगर हम बात करते हैं तो उनका नाम है जियोफ एलार्डिक। आईसीसी चेयरमैन की अगर हम बात करते हैं तो उनका नाम है ग्रेग बार्कले, राइट। तो ये नाम जो है वो आप याद रखिएगा, जगह याद रखिएगा, हेडक्वार्टर याद रखिएगा और उसकी स्टेब्लिशमेंट जो है वो भी आप याद रखेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड की हम बात करते हैं, who receive the 2023 Norman Borlaug Field Award. देखिए ये नाम तो आपने लगातार सुना होगा, और ये नाम कहाँ सुना होगा वो अभी थोड़ी देर में मैं उसकी भी चर्चा करता हूँ। यहाँ क्वेश्चन है कि 2023 में नॉर्मन बोरलॉग फील्ड पुरस्कार जो है वो इसमें इनमें से किसको प्रदान किया गया है। देखिए हाल ही में चर्चा में रही हैं और नॉर्मन बोरलॉग पुरस्कार जो है वो प्रदान किया गया है किसको, इनको, और इनका नाम है स्वाति नायक, ठीक है।
अभी फिलहाल आपके लिए सिर्फ इतना जरूरी है कि किसको दिया, स्वाति नायक को दिया, और इस अवार्ड के तहत उनको क्या मिलेगा, एक पुरस्कार के तहत डिप्लोमा से सम्मानित करेंगे और साथ ही साथ दस हजार डॉलर जो है वो भी उनको प्रदान किया जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं सर ये नॉर्मन बोरलॉग कौन है। तो नॉर्मन बोरलॉग की जब हम बात करते हैं तो हम इनको बोलते हैं sir father of green revolution, है ना। तो जब भी हम ग्रीन रिवॉल्यूशन की बात करते हैं तो वर्ल्ड में हम किसका नाम लेते हैं, हम नाम लेते हैं नॉर्मन बोरलॉग का। और एक नाम और लेते हैं, अब ग्रीन रिवॉल्यूशन की बात हो रही है तो एक नाम और देख लीजिए, कहाँ इंडिया में फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन जो है वो किसको बोला जाता है, तो इंडिया में फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन बोला जाता है एम एस स्वामीनाथन, राइट। तो यहाँ पर याद रखिएगा नॉर्मन बोरलॉग जो है वो father of green revolution world के हैं और एम एस स्वामीनाथन जो है वो father of green revolution India के हैं। तो जब भी आपसे ये पूछेगा कि सर ग्रीन रिवॉल्यूशन के फादर कौन है, तो आप वहां पर क्वेश्चन जरूर देखेंगे कि वो वर्ल्ड का पूछ रहा है या इंडिया का पूछ रहा है। अगर वहां मेंशन नहीं है तो फिर आप ऑप्शन के आधार पर आंसर जो है वो भी दे सकते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर जो है वो बोल रहा है foreign ministers of which country attended the 78 session of the United Nation General Assembly, जिसको यूएनजीए बोला जाता है, ठीक है। और इसका फुल फॉर्म भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वहां ऊपर दिया हुआ है, एक बार मैं लिख देता हूं आपको चीजें याद रहें। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, ठीक है। याद क्या रखना है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली का अठहत्तरवां सत्र जो है, सेवेंटी सेशन जो है वो क्या हुआ है अभी ऑर्गेनाइज किया गया, जिसमें क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि किन देशों के विदेश मंत्रियों ने वहां पर भाग लिया है। तो सबसे पहले क्वेश्चन की बात करते हैं, फिर यूएनजीए की तरफ चलते हैं। वहां पर किन देशों के विदेश मंत्रियों ने भाग लिया है, तो वहां पर क्वाड नेशन जो है, ठीक है, याद क्या रखना है, क्वाड नेशन। मैंने आपको पहले भी बताया है कि क्वाड नेशन में कितने देश हैं, तो क्वाड नेशन में चार देश हैं, कौन कौन से, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए, ठीक है। तो याद क्या रखना है कि जो क्वाड नेशन है जिसमें चार देश हैं, उसके देश के विदेश मंत्री यूएनजीए में के अठहत्तरवें सेशन में अभी शामिल हुए हैं, ठीक है। तो क्वाड नेशन कंट्री, कितनी कंट्री हैं? चार। कौन कौन सी? इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए। ये चार कंट्री जो है वो क्या कहलाती हैं? ये क्वाड नेशन कहलाती हैं। बात समझ में आ रही है? अब इस अठहत्तरवें सेशन जो है उसकी अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हुआ क्या, अठहत्तर या इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसके अगर हम ऑब्जेक्टिव की बात करें तो अंतरराष्ट्रीय नियमों के आधार पर या अंतरराष्ट्रीय कानून के आधार पर समस्याओं का समाधान करना। बात समझ में आ रही है? तो यहाँ पर आपको ये आइडिया लग गया कि सर यूएनजीए के अठहत्तरवें सेशन में कौन सी कंट्री के विदेश मंत्री भाग लिए हैं, तो क्वाड नेशन के फाइनेंस मिनिस्टर भाग लिए हैं। भारत की तरफ से किस कौन भाग लिया है? भारत की तरफ से एस जयशंकर जो हैं वो भाग लिए हैं और वो 22 तारीख से 23 तारीख तक अमेरिका के दौरे पर हैं, इसी वजह से। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा एस जयशंकर जो हैं वो नौ दिनों तक के लिए अमेरिका दौरे पर हैं और वहां पर वे यूएनजीए के अठहत्तरवें सत्र पर क्या करेंगे, भारत की तरफ से हिस्सा लेंगे। क्लियर है? अब देखिए यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो यूएनजीए की अगर हम बात करें तो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ है 1945 में। यूएनजीए की अगर हम बात करते हैं तो इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ 1945 में। इसका फुल फॉर्म भी अपने आप में इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली। अब ये किसका पार्ट है, तो इसके नाम में ही छुपा है कि ये किसका पार्ट है, ये पार्ट है किसका, यूएन का। ठीक है, ये यूनाइटेड नेशन का पार्ट है। और यूनाइटेड नेशन के जब हम सेगमेंट की बात करते हैं तो यूनाइटेड नेशन में कितने सेगमेंट हैं, यूनाइटेड नेशन में कितने सेगमेंट हैं, छह सेगमेंट हैं। और उन्हीं छह सेगमेंट में से एक सेगमेंट जो है वो क्या कहलाता है, यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली कहलाता है। बात समझ में आ रही है? अब आपके लिए मैं ये क्वेश्चन छोड़ देता हूं कि बाकी के बचे हुए पांच सेगमेंट जो हैं, बाकी के बचे हुए यूनाइटेड नेशन के पांच ऑर्गन जो हैं वो कौन-कौन से हैं। एक तो मैंने बता दिया यूएनजीए है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठवां जो है वो आप मुझे कमेंट करके बता देंगे। बात समझ में आ रही है? तो याद क्या रखना है, United Nation General Assembly established in 1945, अंतरराष्ट्रीय कानून के आधार पर समस्याओं का समाधान करना इसका ऑब्जेक्टिव रखा गया था। क्वाड नेशन जो है उनके फाइनेंस, उनके फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो यहाँ पर भाग ले रहे हैं। और क्वाड नेशन में कितनी कंट्री आती हैं, क्वाड नेशन की जब आप बात करते हैं तो वहां पर चार कंट्री आती हैं जिसमें इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान और यूएसए शामिल हैं। बात समझ में आ रही है? तो आपको इतनी चीजें इसमें याद रखनी है। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव जो है वो बोल रहा है who unveiled people's G twenty, people's G twenty an e book on India's G twenty presidency. Bharat की जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी पर एक ई बुक पीपल्स जी ट्वेंटी का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? देखिए जी ट्वेंटी के बारे में लगातार क्वेश्चन आ रहे हैं, जी ट्वेंटी के बारे में लगातार क्वेश्चन किए भी हैं। क्वेश्चन ऐसे कि जी ट्वेंटी में कौन-कौन शामिल हुए, इसका उद्देश्य क्या है, इसकी थीम क्या है, किन-किन देशों ने इस पर किस प्रकार के बिंदुओं पर चर्चा की है। जी ट्वेंटी पर अलग-अलग ऑथर ने अपनी अलग-अलग बुक जो है वो भी बताई है, वो भी पब्लिश की है, उनका भी अनावरण किया है। तो ये सारी चीजें जो इस साल जी ट्वेंटी से संबंधित हैं वो सारी की सारी चीजें जो है वो हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। बात समझ में आ रही है? उसी कड़ी में एक और पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि सर पीपल्स जी ट्वेंटी जो एन ई बुक है वो इंडिया, इंडिया जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी से संबंधित, उसका अनावरण किसके द्वारा किया गया? उसका अनावरण किया गया है मिस्टर अपूर्व चंद्र के द्वारा। बात समझ में आ रही है? तो याद रखिएगा मिस्टर अपूर्व चंद्र जो हैं उन्होंने इसका अनावरण किया। क्वेश्चन नंबर सिक्स की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो बोल रहा है कि the fourteenth edition of the global skill summit has begun in. वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? देखिए अगर आपसे जगह पूछता है तब आप डायरेक्ट बोलिए कि सर कहाँ पर शुरू हुआ है, वो तो शुरू हुआ है दिल्ली में, ठीक है। इसको अगर आप देखेंगे तो इसको आप फिक्की जीएसएस भी बोल सकते हैं, ठीक है। चलिए आपके लिए एक क्वेश्चन और बता रहा हूं मैं कि फिक्की का फुल फॉर्म आप बताइए मुझे, ठीक है, और उसका हेडक्वार्टर। अगर यहाँ पूछ रहा है कि वैश्विक कौशल शिखर सम्मेलन का चौदहवां संस्करण कहाँ हुआ है, तो वो दिल्ली में हुआ है। दो दिवसीय सम्मेलन था ये। बात समझ में आ रही है? तो इसमें याद रखिएगा कि ये दो दिवसीय सम्मेलन जो है वो था। इसकी थीम की अगर हम बात करते हैं तो इसकी थीम जो है वो क्या थी, वो भी एक बार आपके लिए ज़रूरी है कि आप ये भी याद रखें कि सर किस थीम के द्वारा, किस विषय के द्वारा इसका आ, मतलब आगे लेकर जो है वो चीज़ों को चला गया है। तो यहाँ पर अगर मेंशन नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी थीम क्या थी। इसकी थीम थी building skills, empowering youth and creating a future, ठीक है। याद रखना है building skills, empowering youth and creating a future, राइट। तो अगर आपसे ये पूछता है कि सर जो फोर्टीन्थ एडिशन हुआ है ग्लोबल स्किल समिट का, उसका थीम क्या था, तो आप डायरेक्टली बताइएगा सर उसकी थीम थी, उसका विषय था building skills, empowering youth and creating a future. ये अपने आप में इंपॉर्टेंट पॉइंट, बात समझ में आ रही है। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, किस एम के साथ में, किस तरीके से इसको आगे लेकर या क्या कार्य करने के उद्देश्य से ये संस्करण जो है वो देखने को मिला। तो यहाँ पर जब आप देखेंगे तो यहाँ पर इसका मेन एम जो है वो क्या है, वो रोड मैप तैयार करना है। किस चीज का रोड मैप तैयार करना है, तो यहाँ पर आप देखिए high quality industry skilling ecosystem India में डेवलप करने के लिए एक रोड मैप जो है वो तैयार करना है, ठीक है, याद रखना है रोड मैप तैयार करना, ठीक है, किसके लिए, इंडिया में high quality industry skilling ecosystem develop करने के लिए। बात समझ में आ रही है। दूसरा इसका एक और मुख्य एम के तौर पर आप इसको देख सकते हैं, क्या देख सकते हैं कि सर जो यूथ है उस यूथ को स्किल करना है, और स्किल करने का प्रयास जो है वो किस प्रकार से किया जाएगा, तो वो किया जाएगा एजुकेशन प्लस स्किल के समन्वय के द्वारा। मतलब चीजों को इस प्रकार से करेंगे कि एजुकेशन के साथ साथ आपको कौशल भी प्राप्त हो, है ना। मैं लगातार जब भी हम एजुकेशन की बात करते हैं तो प्रीवियस एजुकेशन सिस्टम की अलग-अलग जो लोग हैं वो इसलिए भी आलोचना करते हैं क्योंकि उनका मानना है कि भाई एजुकेशन सिस्टम जो था हमारा वो क्वांटिटी बेस्ड था, वहां पर चीजें सिर्फ किस प्रकार की दिखती थी कि हाँ ये हो रहा है, लेकिन वहां स्किल जो थी उस तरीके की चीजें दिखाई नहीं देती थी, कौशल नहीं, तो वो एजुकेशन सिस्टम आपको एम्पावर नहीं कर पा रहा था, वो एजुकेशन सिस्टम कहीं ना कहीं आपको रोजगार तक नहीं पहुंचा पा रहा था। यहाँ पर इनका उद्देश्य ये है कि यूथ को क्या करना, कौशल प्रदान करना है। कैसे करना है, तो जो एजुकेशन सिस्टम है हमारा उसके साथ में स्किल डेवलपमेंट जैसी चीजें जो हैं वो भी एग्जीक्यूट कराई जाएंगी, तब जाकर यूथ स्किल होगा, और स्किल होने के बाद में वो उसका जो शिक्षा है वो कैसी होगी, रोजगार उन्मुख होगी। बात समझ में आ रही है? तो ये पॉइंट इसमें जरूर याद रखेंगे। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सेवन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो वर्ल्ड रोज डे से रिलेटेड है।
और बोल रहा है कि when was world rose day 2023 celebrated. विश्व गुलाब दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? वो मनाया जाता है 22 सितंबर को, ठीक है। एक डेट तो ये याद हो गई। अब गुलाब का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में आता है कि सर ये तो कुछ लव से रिलेटेड होगा, ये तो कुछ प्रेम जैसी चीजों से संबंधित होगा, है ना। तो यहाँ पर याद रखिए ये है तो प्रेम से ही संबंधित, ठीक है, लेकिन इसका एक और नाम है, वो नाम सुन लीजिए फिर आपको इसका ऑब्जेक्टिव जो है वो अपने आप में समझ में आ जाएगा कि इसको और हम क्या बोलते हैं। इट इज ऑल्सो कॉल्ड, क्या कहलाता है इसको? कहते हैं welfare of cancer patient day, ठीक है। ये क्या है? ये वेलफेयर ऑफ कैंसर डे के तौर पर भी मनाया जाता है। बात समझ में आ रही है? अब ये याद रखिए आप, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं welfare of cancer patient day के तौर पर। क्यों मनाया जाता है? तो ये इसलिए मनाया जाता है ताकि जो कैंसर से पीड़ित लोग हैं उनके प्रति प्रेम और समर्थन का भाव जो है वो उत्पन्न हो। बात समझ में आ रही है? तो ये इसलिए मनाया जाता है कि कैंसर से पीड़ित जो लोग हैं उनके प्रति प्रेम और समर्थन का भाव जो है वो उत्पन्न हो, इसलिए वर्ल्ड रोज डे को हम welfare of cancer patient day के तौर भी पर भी सेलिब्रेट करते हैं। बात समझ में आ रही है? चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं। When was international day of sign language 2023 celebrated? अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? सांकेतिक भाषा आप देखते हैं ना, जैसे हम इशारों में बात करते हैं, जो लोग सुन नहीं सकते वो सांकेतिक भाषा का प्रयोग करते हैं। बात समझ में आ रही है? तो जो साइन लैंग्वेज है वो कब सेलिब्रेट होता है? अभी आपने क्या देखा सर? हमने international rose world rose day देखा है, ठीक है, और उसी को welfare of cancer patient day भी बोल रहे हैं। अब आप क्या देख रहे हैं? अब आप देख रहे हैं sir international day of sign language, ये कब मनाया जा रहा है? ये मनाया जा रहा है तेईस सितंबर को, ठीक है। 22 सितंबर को कब मनाया, क्या मनाया गया? 22 सितंबर को वर्ल्ड रोज डे मनाया गया, और 23 सितंबर को क्या है, international day of sign language जो है वो मनाया जा रहा है। बात समझ में आ रही है? तो ये इसमें याद रखिए। अब इसकी एक थीम है, इसमें एक पॉइंट और याद रखिए कि इस साल की इसकी एक थीम है, क्या थीम है? तो a world where deaf people everywhere can sign anywhere.
ठीक है, a world where deaf people everywhere can sign anywhere, ये इस साल इसकी थीम जो है वो रखी गई थी। क्लियर है। क्वेश्चन नंबर नाइन की हम बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन जो है वो बोल रहा है which place has been chosen as the best tourism village of India in 2023। 2023 में भारत के सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में किस स्थान को चुना गया है? ठीक है, यहाँ पर हाल ही में ये जो सर्वे आया है और ये डिक्लेरेशन जो दिया गया है वो अभी आया है दो तीन दिन पहले ही, और वहां पर जो गांव सबसे या सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के तौर पर चुना गया है उसका नाम है विश्वनाथ घाट, और वो किस राज्य में है? वो है असम में। विश्वनाथ घाट जो है वो प्रसिद्ध क्यों है? तो विश्वनाथ घाट की अगर मैं बात करूं तो याद रखिएगा ये कहाँ है, पहली चीज तो ये आपको पता हो, ये है असम में। दूसरा, इस जगह पर कई मंदिर हैं, ठीक है, और तीसरा, इन मंदिरों में शिव मंदिर जो है वो काफी प्रसिद्ध है। बात समझ में आ रही है? तो याद क्या रखना है, भारत का सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में किसे चुना गया है? वो चुना गया है विश्वनाथ घाट को, और वो किस राज्य से संबंधित है? वो संबंधित है आपके असम राज्य से। ठीक है, मंदिरों, कई मंदिर हैं, कई फेमस मंदिर हैं, और एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट आप इसमें अगर चाहें तो वो स्किप हो रहा था मुझे, वो भी आप याद रख सकते हैं कि इसको ही गुप्त काशी भी बोला जाता है। ठीक है, नीचे लिख देता हूं मैं, इसको ही गुप्त काशी, बात समझ में आ रही है? तो ये भी एक पॉइंट इसमें आप याद रखेंगे। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी अभी हाल ही में आपने न्यूज में भी देखा है कि in which city of MP did chief minister Chauhan unveil the 108 feet, अपने आप में ही एक डेटा ये दे रहा है, क्वेश्चन में ही आपको डेटा मिल रहा है, feet high Adi Shankaracharya statue. Adi Shankaracharya ji का जो स्टेचू बनाया गया है वो एमपी के किस शहर में बनाया गया? ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन में क्या क्या दिया वो डेटा देख लीजिए, कितने फीट की है, 108 फीट की है। ठीक है, पहली चीज ये। दूसरा क्या सर, किस शहर में है? इंदौर, उज्जैन, ओमकारेश्वर, अमरकंटक जैसे शहर जो है वो यहाँ पर दिए हुए हैं। न्यूज में आपने अभी अभी देखा है, ओंकारेश्वर में ये स्टेचू का शुभारंभ किया गया। कहाँ पर? ओंकारेश्वर में। ठीक है, तो ये याद रखना है। ओंकारेश्वर के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो बारह ज्योतिर्लिंग में से एक एक है ये, ठीक है। नर्मदा नदी के किनारे शहर बसा हुआ है। कभी कभी आपसे अलग अलग एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछते हैं, शहर दे देगा और बोलेगा कि भाई ये किस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो ओंकारेश्वर जो है वो नर्मदा नदी के किनारे है, बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है और यहीं पर आदि शंकराचार्य जी के 108 फीट की ऊंची प्रतिमा जो है उसका अनावरण किया गया है। किसके द्वारा? एमपी के सीएम शिवराज सिंह चौहान के द्वारा। बात करते हैं आदि शंकराचार्य जी के बारे में। तो आदि शंकराचार्य जी जो हैं वो आ, मैं मतलब बहुत ज़्यादा मुझे आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, मैं मेन मेन पॉइंट बता देता हूँ, आप सभी इनसे बहुत अच्छे तरीके से परिचित है। सबसे पहले आपको जानने की ज़रूरत है कि सर इनका सिद्धांत क्या था, तो याद रखना है इनका सिद्धांत था अद्वैतवाद। ठीक है, इनका सिद्धांत क्या था? तो इनका सिद्धांत था अद्वैतवाद। ठीक है, एक पॉइंट ये। दूसरा, हिंदू धर्म को बढ़ावा एवं प्रचार प्रसार में अहम भूमिका। ठीक है, दूसरा अद्वैतवाद को बढ़ावा या अद्वैत दर्शन के विकास में अहम योगदान। ठीक है, और दूसरा इसमें याद क्या रखना है कि ये जो स्टेचू है इसको और किस नाम से हम जानते हैं, तो इसको हम बोलते हैं स्टेचू ऑफ वननेस। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं स्टेचू ऑफ वननेस। बात समझ में आ रही है, क्लियर है? को दूसरा क्वेश्चन ये उठता है कि सर जो यहाँ पर ये स्टेचू का अनावरण किया गया है कितने लागत से ये चीजें जो हैं वो देखने को मिल रही हैं। तो लागत की अगर आप बात करेंगे तो आप याद रखिए कि इसमें जो लागत लगी है वो बाईस सौ करोड़ रुपए की लागत लगी है। ठीक है, कितना? दो हज़ार दो सौ करोड़ रुपए की लागत की परियोजना है और नाम है अद्वैत लोक। ठीक है, यह याद रखिएगा क्या है। ठीक है, बाईस सौ करोड़।
क्लियर है? चलिए <clears throat> तो इसमें आपको इतने पॉइंट जो हैं वो याद रखने पड़ेंगे। तो ये हमारे आज के दस क्वेश्चन थे। आपके लिए जो क्वेश्चन ऑफ द डे है वो ये है कि उधम उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? ठीक है, एक शहीद हुए हैं उनके नाम पर ये चीजें रखी गई हैं। ठीक है, तो कौन किसके नाम पर उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम जो है वो रखा गया है, आप मुझे ढूंढ कर कमेंट करके और उसका आंसर बताएंगे। बाकी आप पढ़ाई करते रहिए, खुश रहिए। Thank you so much.